मेकर्स इसलिए एलविश को जिताना चाहते हैं अंदर की बात आप लोगों को बताती हूँ जो मेरे हाथ लगी है तो गैस वैसे ऐसी बात नहीं है कि मेकर्स जिताएंगे तभी एलविश जीतेंगे कि भई उनके कोई फैन ही नहीं है क्या उनका फैन बेस नहीं है क्या लोग उनको प्यार नहीं कर रहे हैं ना मैं यह बात नहीं बोल रही उनके बहुत सारे फैन्स बहुत सारे फैन्स बहुत सारी वोट कर रहे हैं प्यार दे रहे हैं पर यहां पर अगर देखें तो एलविश तो एक्चली में वोट्स में काफे ज़दा आगे है ना अगर बनने वाले हैं पर अगर यहां पर फुक्रा इंसान को देखें तो फुक्रा इंसान सेकिन नमबर पे हैं पर फुक्रा इंसान की भी वोटिंग कम नहीं है भाई टक्कर दे रहे हैं 50-50 चांसे जो है इनके हुए हुए हैं अब मैं आप लोगों को बताती हूं अंदर की खबर म निकर्स जो है खुद चाहते हैं कि अलविश भी जो है वो बने बिग बॉस ओटिटी सीजन टू का विनर क्यों क्योंकि आज तक कोई भी वाइल्ड कार्ड विनर नहीं बना और कोई भी ऐसा मस्त सा वाइल्ड कार्ड आया भी नहीं और यह अलविश आया है फैन बेस बहु जादा लेके आया है और सिरफ कोई भी जो वाइल्ड कार्ड है अक्चली में वाइल्ड कार्ड जैसे बिग बॉस 17 आने वाला है या बिग बॉस पहले निकल के जा चुकी है उसमें मेकर्स ने बीच में बहुत अच्छे अच्छे लोगों को अप्रोच किया ऐसा वाइल्ड कार्ड में आने के लिए पर उन्होंने मना कर दिया क्यों क्योंकि वो खुद जीतना चाहते हैं वो बीच में आके क्या करेंगे अच्छे अच्छे नाम जो है वाइल्ड कार्ड में आना नहीं चाहते तो यह जो स्टॉपर है यह एल्विश को जिता के वो स्टॉपर को हटा ना चाहते हैं कि उनकी गाड़ी जो बिग बॉस की है वो स्मूध चले अगर कोई ये बात Бोले कि वाइल काड़ जीत नहीं सकता है जो माइंड में है जो सब मलकी इतिहास में अभी तक हुआ नहीं है वो इतिहास रचा जाए और लोग ये बात बोले कि वाइल काड़ भी जी बोला है इसका Elvish का fan base बहुत जादा है फुकरा इंसान का भी fan base बहुत जादा है दोनों में 50-50 की टककर है अगर अब बोलू तो भई अब के हिसाफ से बोलू तो Elvish ही लीड कर रहे है न पर साथ में फाइदा makers का भी है अब आप क्या कहना चाहेंगे इसके उपर Elvish fan है या फुकरा इंसान fan है या Manisha fan है इसी के साथ में लेती हूं जादा नमस्कार